हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का AKS education YouTube channel पे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसके बारे में पूरा डिटेल इसका ऑफिशियल Notification से आपको बताने वाला हूं। तो लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहेगा, सारी डिटेल इसका ऑफिशियल Notification से आपको बताऊंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसका Official Website पे हम आ चुके हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है एडवर्टाइजमेंट, आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं और Apply Now का लिंक अभी एक्टिवेट नहीं किया गया है, तो जैसे ही एक्टिवेट हो जाएगा तो आप यहाँ पे click here to apply online पे क्लिक करके अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं। तो इसका Notification पे चलते हैं, बाकी डिटेल्स आपको वहां से बताते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसका ऑफिशियल Notification पे हम आ चुके हैं, जो कि हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा यहाँ पे जारी किया गया। एडवर्टाइजमेंट नंबर तीन बटे दो हज़ार इक्कीस आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। टाइमलाइन की बात कर लेते हैं तो डेट ऑफ पब्लिकेशन की बात करें, Notification आपको छब्बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे जारी किया गया है और तीन मार्च दो हज़ार इक्कीस से लेकर के आप इसमें दो अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल होते हैं तो। आगे दोस्तों बात कर लेते हैं कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसीज की, तो नेम ऑफ द पोस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जनरल कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज है, एससी में कितनी है, बीसी में कितनी है और टोटल वैकेंसीज कितनी यहाँ पे निकाली गई है। तो एस सी एस में D S P, E T O, उसी तरह से देख सकते हैं, डी एफ एस सी है और ए क्लास तहसीलदार है, ए आर सी एस है, ए ई टी ओ है, बी डी पी ओ है, सभी वैकेंसीज यहाँ पे दिए गए। टोटल एक सौ छप्पन पोस्ट है। अब ये एब्रीविएशंस आपको दिए गए हैं, इसका क्या फुल फॉर्म है यहाँ पे दिया गया, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जैसे कि एस सी एस की बात करें तो ये Haryana civil services executive branch, इसी से डी एस पी की बात करें तो डिप्टी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस है। तो इस तरह से आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे नोट पॉइंट दिया गया है कि जो आपका H C S executive branch है उसका जो है ग्रुप ए का पोस्ट है, बाकी जितने भी पोस्ट हैं वो सभी ग्रुप बी के पोस्ट हैं। यहाँ पे डेट मेंशन किया गया है कि आपका कब कब एग्जाम यहाँ पे होने वाला है। तो प्री एग्जाम की बात कर लेते हैं तो मई या जून दो हज़ार इक्कीस में होगा। मेन रिटन एग्जामिनेशन की बात करते हैं तो अगस्त दो हज़ार इक्कीस में होने वाला है। पर्सनालिटी टेस्ट या वाइवा वोक की बात करते हैं तो ये बाद में आपको डेट अनाउंस कर दिया जाएगा। सेंटर ऑफ द एग्जामिनेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे दिया नहीं गया, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपका जो भी सेंटर होगा वो हरियाणा में ही होने वाला है। प्लान ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पे दिया गया है कि प्री एग्जामिनेशन जो आपका केवल स्क्रीनिंग होने वाला है और इस एग्जामिनेशन की बात करते हैं टू हंड्रेड मार्क्स का टोटल रहने वाला है। Objective type multiple choice questions आपसे पूछे जाएंगे। पेपर वन जो आपका होने वाला है जनरल स्टडी, जिसमें हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे और civil services aptitude test paper two में होंगे जो कि हंड्रेड मार्क्स यहाँ पे रहने वाले हैं। दोनों ही पेपर आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, दोनों ही दो दो घंटे का एग्जाम होने वाला है। पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग रहेगी। इंग्लिश और हिंदी दोनों में पेपर आपको देखने को मिल जाएगा। और जो पेपर टू आपका सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट होने वाला है, केवल तैंतीस परसेंट मार्क्स आपको यहाँ पे लाने होंगे जो कि क्वालिफाइंग पेपर होने वाला है। और जो मेंस एग्जाम के लिए मेरिट लिस्ट तैयार होगा, केवल पेपर वन जो आपका यहाँ पे जनरल स्टडीज का है, इसी के आधार पे आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा जो कि मेंस एग्जामिनेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा। मेंस एग्जाम की बात करते हैं ट्वेल्व टाइम्स कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया जाएगा मेंस एग्जामिनेशन के लिए। आगे यहाँ पे देख सकते हैं मेन रिटन एग्जामिनेशन जो आपका होने वाला है, टोटल यहाँ पे छह सौ मार्क्स का होगा, जिसमें पेपर वन आपका इंग्लिश होगा जो कि इंक्लूडिंग इंग्लिश ए से हंड्रेड मार्क्स का, हिंदी इंक्लूडिंग हिंदी ऐसे जो कि पेपर टू होगा और इसमें जो है हंड्रेड मार्क्स रहेंगे। इसी से जनरल स्टडीज़ पेपर थ्री में आपसे पूछे जाएंगे टू हंड्रेड मार्क्स का और यहाँ पे एक ऑप्शनल सब्जेक्ट आपका रहने वाला है जो कि टू हंड्रेड मार्क्स का होने वाला है। एग्जाम में आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट जो भी चुनने हैं तो केवल एक ऑप्शनल सब्जेक्ट यहाँ पे चुनना है, उसका लिस्ट यहाँ पे दिया है तो इसी में से आप एक ऑप्शनल सब्जेक्ट अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चुन सकते हैं। List of the compulsory subject का यहाँ पे दिया गया है कोड वाइज, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। पर्सनैलिटी टेस्ट इसके बाद होगा जो कि सेवेंटी फाइव मार्क्स का होगा, इसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड कर दी गई है। एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करते हैं तो ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि डीएसपी पोस्ट के अलावे जितने भी यहाँ पे पोस्ट है उस पर आपका मिनिमम अट्ठारह और मैक्सिमम बयालीस साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए, जो कि एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस के अकॉर्डिंग काउंट होगा। और जो डीएसपी का पोस्ट है उस पर आपका सत्ताईस साल से ज़्यादा एज लिमिट नहीं होना चाहिए। इसके अलावा अगर आप हरियाणा के निवासी हैं, अगर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको अपर एज में छूट यहाँ पे मिल जाता है, उसके बारे में जानकारी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जो डीएसपी का पोस्ट है उसमें फिजिकल स्टैंडर्ड भी मांगे गए, जैसे कि मेल कैंडिडेट है तो हाइट आपकी पाँच फुट सात इंच होनी चाहिए और फीमेल कैंडिडेट के केस में पाँच फुट दो इंच होनी चाहिए आपकी हाइट। चेस्ट की बात करते हैं तो मेल कैंडिडेट के लिए केवल एप्लीकेबल है, तैंतीस इंच आपका यहाँ पे रहना चाहिए, जो कि सेंटीमीटर में आप चेक कर सकते हैं। एक्सपेंशन के बाद कितना होना चाहिए आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। बात करते हैं मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो candidate must possess bachelor's degree, आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए, आर्ट है, साइंस है, कॉमर्स है या फिर इक्विवेलेंट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, जो कि दो अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक आपका कंप्लीट डिग्री हो जाना चाहिए। बात करते हैं एप्लीकेशन फी की, तो देख सकते हैं यहाँ पे मेल कैंडिडेट है, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर including dependent son of ex serviceman of Haryana, तो यहाँ पे एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फी है। अदर स्टेट के मेल कैंडिडेट को भी यहाँ पे एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फी देने होंगे। बाकी यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट अगर अदर स्टेट से हैं या जनरल कैटेगरी के बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे जो है दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फी देने होंगे। बाकी मेल और फीमेल दोनों ही कैटेगरी के कैंडिडेट अगर S C, B C, B C B या फिर एक सर्विसमैन है या फिर इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन से आते हैं, हरियाणा के निवासी हैं, तो आपको दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फी देने हैं। पी डब्ल्यू बी डी कैंडिडेट है, हरियाणा के हैं, तो आपको कोई भी एप्लीकेशन फी यहाँ पे नहीं देना है। कैसे अप्लाई करना है, Apply Now का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर जाकर के आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिएगा, आप जनरल इंस्ट्रक्शंस चेक कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स Notification में प्रोवाइड आपको कर दिया गया, लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, नया चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.